Bihar के patna में BN college में छात्र Harsh Raj की बेरहमी से पीट पीट कर जान ले ली गई। वो law college के परीक्षा भवन से एग्जाम देकर निकला ही था कि लाठी डंडे और रॉड से लैस 10 से 15 संख्या में युवकों ने उस पर हमला बोल दिया। इस हमले में वो बुरी तरह से जख्मी हो गया। उसे अस्पताल ले जाया जा रहा था कि उसकी मौत हो गई। हर्ष के मर्डर की पूरी प्लानिंग की गई। पुलिस को आशंका है कि कोई कॉलेज के अंदर से हमलावरों को हर्ष की हर एक्टिविटी की जानकारी दे रहा था। वैसे तो एग्जाम 1 बजे खत्म होने वाला था, लेकिन वह हर्ष 20 मिनट पहले ही निकल गया। इस केस में पुलिस ने घटना स्थल पर लगे सीसीटीवी कैमरों के फुटेज खंगाले हैं। patna university के 2 हॉस्टलों में पुलिस ने छापेमारी की है। एक छात्र को गिरफ्तार भी किया है और 3 फरार हैं। पुलिस के मुताबिक इस वारदात को 6 छात्रों ने अंजाम दिया, जिनमें से 4 की पहचान पुलिस ने कर ली है। हर्ष की मर्डर की प्लानिंग आरोपियों ने पहले से कर ली थी। सभी आरोपियों ने चेहरे को कपड़े से ढक रखा था। हर्ष छात्र संघ का चुनाव लड़ना चाहता था। वहीं कुछ लोग बता रहे हैं कि पिछले साल अक्टूबर में मिलर स्कूल ग्राउंड में इंडिया नाइट कार्यक्रम के दौरान patna university के छात्रों से विवाद हो गया था। तब से उन छात्रों के निशाने पर हर्ष था। पुलिस के अधिकारी इन दोनों एंगल पर जांच कर रही है। Bihar के नेता प्रतिपक्ष ने प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि Bihar में एनडीए जब से सत्ता में आई है तब से कानून व्यवस्था ध्वस्त हो चुकी है।
बहुत दुखद है, थोड़ा आगे सर, थोड़ा आगे, थोड़ा आगे सर। बहुत दुखद है। लॉ एंड ऑर्डर जो है, जब से एनडीए की सरकार आई है तब से बद से बदतर होती जा रही है। इन लोगों का प्रशासन पे कोई कंट्रोल नहीं रह गया और जिस तरह से गोली मारी गई है एक छात्र को, उनके परिवार के प्रति हमारी पूरी संवेदना है, लेकिन जो दोषी है उस पर सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए और जल्द से जल्द जो है गिरफ्तारी भी होनी चाहिए और सज़ा दिलाना चाहिए लोगों को।
लेकिन बीजेपी के लोग कह रहे हैं कि सुशासन की सरकार है, कह रहे कार्रवाई हो रही है।
जितना अपराध बढ़ता है इनको अच्छा लगता है। भाजपा के लोग आज तक सृजन घोटाला में क्या हुआ उस पर कार्रवाई नहीं, बालिका गृह कांड पे कोई कार्रवाई नहीं, वो तो हम लोग आंदोलन करके लड़े तब जाकर के कार्रवाई हुई।
हत्या के विरोध में patna विश्वविद्यालय से कारगिल चौक तक छात्रों ने प्रदर्शन किया। सभी आरोपियों को जल्द से जल्द गिरफ्तार करने की मांग कर रहे हैं। छात्रों ने गांधी मैदान मुख्य मार्ग को जाम कर दिया। पुलिस जाम हटवाने पहुंची, लेकिन छात्र अड़े रहे। नोकझोंक भी हुई। इसके बाद पुलिस ने लाठीचार्ज कर सड़क खाली करवाई। इस दौरान कुछ छात्रों को हिरासत में भी लिया गया।
हर्ष BN college में पढ़ाई कर रहा था। वो सोमवार को बीए सेकेंड ईयर का एग्जाम देकर बुलेट बाइक से निकल रहा था, तभी ईंट पत्थरों से उस पर हमला बोल दिया गया। हर्ष वैशाली के मंझोली गांव का निवासी था। पिता का नाम अजीत कुमार है। हर्ष आनंदपुरी में रेंट पर रहता था और BN college में पढ़ाई करता था। घर वालों के मुताबिक उसने patna विश्वविद्यालय छात्र संघ के अध्यक्ष का चुनाव लड़ने की इच्छा जताई थी।